नमस्कार दोस्तों, मैं आपका चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आपकी सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे हाई ब्लड प्रेशर से छुटकारा पाने के घरेलू नुस्खों के बारे में। हाई ब्लड प्रेशर यानी हाइपरटेंशन एक बीमारी है जो गलत लाइफस्टाइल और खान पान के कारण आजकल काफ़ी देखने को मिल रही है। हाइपरटेंशन के कारण शरीर के अंगों तक ऑक्सीजन और अन्य जरूरी तत्व पहुंचाने वाले ब्लड वेसल्स सही से काम नहीं करते हैं, जिससे हृदय व किडनी रोग का खतरा बढ़ जाता है। हालांकि लोग दवा के जरिए ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन घरेलू देसी नुस्खे अपनाकर भी इससे छुटकारा पाया जा सकता है। हाई ब्लड प्रेशर क्या है? हाई ब्लड प्रेशर या उच्च रक्तचाप वो स्थिति है जब धमनियों में खून का प्रवाह व दबाव काफी हद तक बढ़ जाता है। सामान्य रक्तचाप की रेंज 120-80 mmHg होती है, लेकिन जब यह स्तर बढ़ता है तो इसका असर ब्रेन, किडनी, दिल और आंखों पर पड़ना शुरू हो जाता है। ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के टिप्स। लौकी का जूस। रोजाना सुबह सुबह खाली पेट लौकी का जूस पीने से हाई ब्लड प्रेशर की समस्या नहीं होती है। प्याज का रस। प्याज के रस में एक चम्मच शुद्ध देसी घी मिलाकर उसका सेवन करने से भी इस बीमारी में आराम मिलता है। तांबे के बर्तन में पानी पीना। रोजाना तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी पीने से भी ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में आराम मिलता है। काली मिर्च। ब्लड प्रेशर बढ़ने पर आधा गिलास गर्म पानी में काली मिर्च पाउडर मिलाएं और उसका 2-3 घंटे के अंतराल पर सेवन करें। इसके बीपी नॉर्मल लेवल पर आ जाएगा। दालचीनी। आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर रोज सुबह गर्म पानी के साथ लेने पर हाई ब्लड प्रेशर की परेशानी समाप्त हो जाती है। मेथी के दाने। रात को सोने से पहले मेथी के दानों को गर्म पानी में भिगो दें। सुबह उठकर खाली पेट इसका पानी पीने और मेथी दाने चबाने से हाई ब्लड प्रेशर दूर रहता है। आंवला का रस। एक चम्मच आंवले के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर सुबह शाम पिएं, इससे भी ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा। नींबू का रस। हाई बीपी को कंट्रोल करने के लिए आधा गिलास पानी में नींबू निचोड़ लें, फिर इसे दो-दो घंटे के अंतराल पर पीते रहें, काफी फायदा मिलेगा। सहतूत। रोज 25 ग्राम सहतूत का जूस निकालकर सुबह सुबह पिएं, हाई ब्लड प्रेशर की समस्या दूर करने में यह भी काफी मददगार है। तुलसी व नीम का पेस्ट। 8-10 तुलसी पत्तियां और 2 नीम की पत्तियां लेकर इसका पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को पानी में घोलकर खाली पेट पिएं, इससे हाई बीपी कंट्रोल में आ जाएगा। साथ ही ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखने के लिए रोजाना व्यायाम करें और तनाव से दूर रहें। इसके अलावा 6 महीने में एक बार कम से कम बीपी चेक जरूर करवाएं, क्योंकि यह बीमारी है और इससे दिल, ब्रेन और आंखों की बीमारी हो सकती है, तो चेक जरूर करवाएं। धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।